हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे प्यारे से चैनल पढ़ के तो देख पर। तो बच्चों ये वो चैनल है जहां पर हम आपको पढ़ा रहे हैं क्लास 10th। और बच्चों क्लास 10th की तैयारी हम बिल्कुल बेसिक से लेकर के एडवांस लेवल तक ही कराएंगे। और बच्चों ये हमारा वादा है आपसे कि अगर आप हम पर भरोसा दिखा करके शुरू से लेकर लास्ट तक अगर हमसे जुड़े रहेंगे तो बच्चों ये मान लीजिए कि टॉप करने से आपको कोई रोक नहीं सकता है और बच्चों आप बहुत अच्छे मार्क्स गेन करेंगे। तो बच्चों एक चीज़ और है, आपको आप सबकी शिकायत थी कि मैम भाई आप कल पढ़ा रहे हो लेकिन नोट्स नहीं मिल रहे हैं, नोट्स कैसे बनाए जाएं। तो बच्चों हम आपके लिए लेके आए हैं एक और बहुत बढ़िया सी खुशखबरी कि बच्चों अब आपको हम नोट्स भी प्रोवाइड करेंगे। नोट्स कहाँ पर मिलेंगे, कैसे मिलेंगे बच्चों ये बेटा जी आपको पता चल जाएगा थोड़ी ही देर में। तो बच्चों थोड़ी सी क्लास को स्टार्टिंग क्लास की जो है इस क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बच्चों हम लोग क्लास 10th में शुरू कर रहे थे अपना साइंस के अंतर्गत फर्स्ट चैप्टर प्रकाश का परावर्तन अपवर्तन, जो कि भौतिक विज्ञान का चैप्टर है। बच्चों इस चैप्टर में अभी तक तुमने जाना था प्रकाश को कि भैया प्रकाश है एक प्रकार की ऊर्जा, सही है। अब बच्चों मैं आपको बताऊंगी प्रकाश के गुणों के बारे में और प्रकाश के रास्ते के बारे में। बच्चों आज का लेक्चर बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और बच्चों आप ये मान लीजिए कि आपको आज के लेक्चर से बहुत कुछ पता चलने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं बच्चों। सबसे पहले तो ये कि आज की क्लास का टारगेट क्या है भैया, है ना। भैया आज की क्लास अगर हम देख रहे हैं तो आज की क्लास से हमें क्या क्या सीखने को मिलेगा। तो बच्चों देखो, सबसे पहली चीज़ कि आज बच्चों आपको प्रकाश के गुणों के बारे में पता चलेगा। बेटा आपको प्रकाश स्रोतों के बारे में पता चलेगा, प्रदीप्त व अदीप्त वस्तुओं के बारे में पता चलेगा। साथ ही साथ बच्चों आज आप सीखेंगे कि प्रकाश का रास्ता कैसा है, प्रकाशीय पथ के बारे में, सही है। तो बहुत डिटेल में बात करेंगे, बिल्कुल इंटरेस्ट के साथ पढ़ेंगे, ढेर सारे एग्जाम्पल्स भी देखेंगे। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम प्रकाश वह है जिसकी उपस्थिति में हम वस्तुओं को देख पाते हैं और प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है, ये सब हम लोग जान चुके हैं। बात करते हैं प्रकाशीय स्रोत की। स्रोत मतलब क्या होता है? स्रोत मतलब वह वस्तु जहां से हमें वो चीज प्राप्त हो रही है, कह सकते हैं वह साधन जहां से हमें वस्तु प्राप्त हो रही है, मान लो कुछ भी प्राप्त हो रहा है, यानी कि प्राप्ति जहां से हो रही है उसे बच्चों बोलेंगे स्रोत, है ना, जहां से हमें कोई चीज मिल रही है। जैसे मान लो छोटा एग्जाम्पल देती हूँ, हमेशा देती रहती हूँ, पैसे, है ना, पैसे, मनी मनी मनी। अभी इस टाइम पर आपको अगर चॉकलेट खानी तो आप क्या कहोगे, पापा पैसे दे दो ना। आपकी मम्मी को अगर जो है साड़ी लेनी तो वो क्या कहेंगी, सुनो जी ना प्लीज़ ना 2000 रुपये दे दो, साड़ी खरीदनी है, है ना। दूध वाला आएगा, भैया बिल दे दो, क्या बोलते हैं, महीने का हिसाब कर दो। दूध वाला आएगा, भैया महीने का हिसाब कर दो। स्कूल टीचर क्या कहेंगे, सर स्कूल की फीस जमा कर दीजिए। तो यानी कि इस टाइम पर पापा जी क्या हैं, है ना, हमारे हम सबके पापा जी क्या हैं, पापा हैं सोर्स ऑफ मनी, है ना, जिसको ये पैसे चाहिए सब पापा से जाके मांग रहे हैं। तो पापा जी क्या है इस टाइम पे, सोर्स ऑफ मनी है। बढ़िया, चलो वैसे ही प्रकाश जिन वस्तुओं से प्राप्त होता है उसे हम कहते हैं प्रकाशीय स्रोत। बच्चों प्रकाशीय स्रोत केवल दो प्रकार के होते हैं, या तो प्राकृतिक या कृत्रिम। या तो बच्चों प्राकृतिक स्रोत या कृत्रिम स्रोत। बच्चों प्राकृतिक मतलब क्या होता है, प्रकृति से प्राप्त होने वाला। कृत्रिम मतलब बच्चों क्या होता है, मानव निर्मित। अभी आप लोग छोटे छोटे हो, इन सारे वर्ड्स के मतलब समझते जाओ। मानव निर्मित, जिन्हें मानव ने बनाया है बच्चों, जैसे कि बल्ब, दिया, सूर्य, आग, मोमबत्ती, ये सब क्या है बच्चों, प्रकाशीय स्रोत हैं। इनमें से कुछ प्राकृतिक हैं। प्राकृतिक में जैसे आपका सूर्य आ गया, तारे आ गए, बच्चों ये सब क्या है, प्राकृतिक स्रोत हैं। बेटा कृत्रिम में क्या होगा, आपके घर की ट्यूबलाइट बच्चों जो है मोमबत्ती, बेटा जी जो है दिया, लालटेन, ये सब बच्चों क्या हैं, ये सब बच्चों हैं मानव निर्मित। तो अपने को समझ में आ गया है प्रकाशीय स्रोत के बारे में। बच्चों इसमें मैं आपको बताती हूँ दो तरह की वस्तुएं। बेटा दो तरह की वस्तुएं होती हैं, एक होती हैं प्रदीप्त वस्तुएं, एक होती हैं अदीप्त वस्तुएं। तो वे वस्तुएं जिनसे हमें प्रकाश मिलता है उन्हें हम कहते हैं प्रकाशीय स्रोत। और बेटा जी ऐसी अपने पास दो प्रकार की वस्तुएं हैं, एक होती हैं प्रदीप्त वस्तुएं, एक होती हैं अदीप्त वस्तुएं। बच्चों बहुत ध्यान दीजिएगा, प्रदीप्त को इंग्लिश में बोलते हैं ल्यूमिनस बॉडीज, अदीप्त वस्तुओं को बोलते हैं नॉन ल्यूमिनस बॉडीज। ठीक है, अब बच्चों प्रदीप्त वस्तुएं क्या होती हैं? बेटा प्रदीप्त वस्तुएं वे वस्तुएं वे वस्तुएं जिनका स्वयं का प्रकाश होता है, जिनका स्वयं का प्रकाश होता है तथा जो अपने से प्रकाश को बाहर निकालती हैं, बाहर निकालती हैं। बच्चों उन्हें कहते हैं हम प्रदीप्त वस्तुएं। जरा थोड़ा सा समझिएगा बच्चों, इसमें से कुछ वस्तुओं में आप लोग कंफ्यूज भी हो सकते हैं। मैंने क्या बोला, प्रदीप्त वस्तुएं वे वस्तुएं हैं जिनका स्वयं का प्रकाश होता है। जैसे कि सूर्य आपका बेटा जी क्या है, प्रदीप्त वस्तु है, उसके अंदर खुद का प्रकाश है। तारे, बेटा तारों के अंदर खुद की ऊर्जा है, खुद का प्रकाश है। लेकिन वहीं पर बच्चों अगर आप बात करो मोमबत्ती की, लालटेन की, जलता हुआ कोयला है ना बच्चों, टॉर्च, ये सारी वो वस्तुएं हैं जिनका स्वयं का तो प्रकाश नहीं है लेकिन इनसे प्रकाश बाहर निकल रहा है। फिर से सुनो, जलता हुआ कोयला, दिया बच्चों, लालटेन, मोमबत्ती, टॉर्च, घर का बल्ब, बच्चों ये वो वस्तुएं हैं जिनका स्वयं का प्रकाश तो नहीं है लेकिन इनसे प्रकाश बाहर निकल रहा है। बच्चों हम क्या बोलेंगे, उन वस्तुओं को भी प्रदीप्त वस्तुएं बोलेंगे। एग्जाम्पल बच्चों चाहो तो लिख लो इसका एग्जाम्पल, यहाँ लिखवा दूं एग्जाम्पल प्रदीप्त वस्तुओं का। एग्जाम्पल बच्चों क्या होगा, दिया, दिया, मोमबत्ती, जलता हुआ कोयला, टॉर्च, सूर्य, तारे आदि। अब बच्चों हम बात करने वाले हैं अदीप्त वस्तुओं की। बेटा अदीप्त वस्तुएं वे वस्तुएं होती हैं जिनसे प्रकाश बाहर नहीं निकलता, जिनसे प्रकाश उत्सर्जित, बेटा उत्सर्जित मतलब क्या होता है, बाहर निकलना। बच्चों ये सारे वर्ड्स मैं आपको इसलिए अभी बता रही हूँ कि आपको आगे काम आएंगे, तो आपको पता होना चाहिए कि उत्सर्जित मतलब होता है बाहर निकलना। जिनसे प्रकाश उत्सर्जित नहीं होता है, है तथा जो प्रकाश की उपस्थिति में दिखाई देती हैं, उन्हें हम क्या कहेंगे? उन्हें कहेंगे अदीप्त वस्तुएं। एग्जाम्पल क्या होगा आपका बच्चों? टेबल, चेयर, हम सब, है ना। अब देखो अपनी बॉडी से कहीं प्रकाश बाहर निकल रहा है क्या? नहीं, हमारे शरीर से प्रकाश बाहर नहीं निकल रहा है, लेकिन बच्चों हम खुद के हाथ पैर को देख तो पा रहे हैं ना, है ना। हम अपने आप को बच्चों प्रकाश की उपस्थिति में देख तो पा रहे हैं ना। बच्चों सेम चीज टेबल, चेयर, बच्चों आपका जो है पेन, पेंसिल, बहुत सारी चीजें यार, जितनी भी आसपास चीजें हैं बच्चों कैसी हैं, सब अदीप्त वस्तुएं हैं, यानी कि उनसे प्रकाश बाहर नहीं निकल रहा है बच्चों, सिर्फ और सिर्फ प्रकाश की उपस्थिति में वो हमें दिखाई दे रही हैं। अच्छा बच्चों, मेरा आपसे एक क्वेश्चन है कि चंद्रमा किस प्रकार की वस्तु है? चंद्रमा अदीप्त वस्तु है या प्रदीप्त वस्तु है? इस बात को बच्चों आप मुझे कमेंट करेंगे, और बच्चों आपका काम है कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे। बच्चों फिर से सुन लो, चंद्रमा किस प्रकार की वस्तु है? जो इस लेक्चर को देखेगा, जिसने मेरी बात को ध्यान से सुना होगा, वही केवल जवाब दे पाएगा। बच्चों ये आपका चैलेंजर क्वेश्चन है जिसको आपको जवाब देना है मुझे कमेंट सेक्शन में कि चंद्रमा किस प्रकार की वस्तु है। चंद्रमा एक अदीप्त वस्तु है या चंद्रमा एक प्रदीप्त वस्तु है? ठीक है, सही है, चैलेंज एक्सेप्टेड, सही है, बढ़िया। चलो तो बच्चों आगे बढ़ेंगे हम और बच्चों आगे देखते हैं प्रकाश के गुणों के बारे में। बच्चों प्रकाश के गुण आपको बहुत ही ध्यान से सुनने होंगे क्योंकि बच्चों ये गुण बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अगर आप प्रकाश के गुणों को ध्यान से सीख लोगे, यहाँ पर सुन लोगे, तो आपको बच्चों प्रकाश के बारे में बहुत सारी बातें पता चल जाएंगी जो आपको आगे चल के हेल्प करने वाली हैं। बच्चों सबसे पहली चीज़ ध्यान से पढ़ो क्या लिखा हुआ है कि यदि प्रकाश किरणों के मार्ग में कोई अपारदर्शी, बच्चों अपारदर्शी मतलब होता है जिसके आर पार ना देखा जा सके। बच्चों फिर से सुनिएगा, अपारदर्शी मतलब क्या होता है? जिसके आर पार ना देखा जा सके।
जा सके। अपारदर्शी क्या होता है? जिसके आर पार ना देखा जा सके। जैसे क्या आप लोग, मान लो मैं खड़ी हूँ, ठीक है, तो क्या आपको मेरे पीछे जो लिखा हुआ है दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा बच्चों। इसका मतलब क्या है, हम सब कैसी वस्तु हैं? अपारदर्शी वस्तु हैं। बेटा जी टेबल, चेयर, ये सब कैसी हैं? अपारदर्शी वस्तु हैं। दीवार, सब क्या है? अपारदर्शी वस्तु हैं। लेकिन बच्चों हम लोग पानी के आर पार देख लेते हैं चीज़ों को, है ना बच्चों। हम लोग जो है तेल के आर पार चीज़ों को देख सकते हैं, अगर तेल की बहुत ही हल्की लेयर है हम लोग देख लेंगे। अल्कोहल, मोम, बच्चों ये सब क्या है? ये बेटा जी पारदर्शी वस्तुएं हैं। वायु, बच्चों ये सब क्या है? पारदर्शी, जिनके आर पार चीज़ों को देखा जा सकता है। बच्चों अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर प्रकाश के रास्ते में कोई अपारदर्शी वस्तु आ जाती है तो छाया का निर्माण हो जाता है। बच्चों देखो यार, मान लो बेटा ये प्रकाश आ रहा है, ठीक है, और मान लो अगर इसके रास्ते में खड़े होगे तो बच्चों क्या होगा, मेरी छाया का निर्माण हो जाएगा। और हम लोगों ने बच्चों देखा भी हुआ है रास्ते में कई बार कि हमारी शेडो बन जाती है, हमारी छाया बन जाती है। हमारी छाया कैसे बनेगी? जब बच्चों जो है प्रकाश के रास्ते में कोई अपारदर्शी वस्तु आ जाएगी तो तभी केवल छाया का निर्माण होगा। बच्चों अभी छाया के बारे में बहुत सारी बातें करने वाले हैं हम लोग। तो यहाँ पर सेकंड पॉइंट को देखो बच्चों, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। प्रकाश को चलने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। बच्चों देखो माध्यम मतलब क्या होता है? माध्यम बच्चों मतलब कह सकते हैं वह जो हमारी मदद कर रहा है चलने के लिए। बच्चों मतलब क्या है बेटा, जैसे मान लो कि बेटा चलने के लिए बच्चों मान लो कि यार रोड है ना, हम रोड पे चल रहे होते हैं, या बच्चों मान लो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट, यानी कि बच्चों जो यातायात के साधन, कि आपको अगर यहाँ से वहाँ जाना है तो आप किसकी सहायता से जाओगे? तो आप बच्चों साइकिल से जा सकते हो, आप बच्चों नाव से जा सकते हो, आप जो है घोड़ा गाड़ी से जा सकते हो, कार से जा सकते हो, ट्रैक्टर से जा सकते हो, बस से जा सकते हो, रेलगाड़ी से जा सकते हो, हवाई जहाज से जा सकते हो। तो यानी बच्चों मतलब क्या है, यानी बच्चों कह सकते हैं कि प्रकाश के बारे में बात करते हैं, प्रकाश को चलने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं है। बच्चों माध्यम मतलब जैसे मान लो कि जल है ना, अपने बेटा पता है माध्यम अपने पास तीन प्रकार के हैं, ठोस, द्रव, गैस। किसी भी माध्यम की जरूरत नहीं है, ना उसको ठोस की जरूरत है, ना उसको द्रव की जरूरत है, ना ही गैस की जरूरत है। यानी कि प्रकाश को चलने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं है। बच्चों इसका एग्जाम्पल है निर्वात। बच्चों निर्वात मतलब क्या होता है, जरा इस वर्ड का मतलब समझना, जहां कुछ भी ना हो, जहां कुछ भी ना हो, जैसे अंतरिक्ष।
बच्चों हमारे अंतरिक्ष में कुछ भी नहीं है, ना वहां पे हवा है, ना ही वहां पर कोई गैस है, ना ही धूल मिट्टी कण है। बच्चों वहां पर कुछ भी मौजूद नहीं है। तो हम क्या बोलेंगे भाई कि भाई प्रकाश को चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। जैसे कि निर्वात में, अंतरिक्ष में हमारा प्रकाश बहुत आराम से चल रहा होता है। तो बच्चों आगे बढ़ेंगे, अगला पॉइंट। बच्चों देखो, माध्यम नहीं मिलेगा तब भी प्रकाश चलेगा, लेकिन बच्चों अगर प्रकाश को माध्यम मिल गया तो किस माध्यम में के लिए वो चलेगा? केवल पारदर्शी माध्यम में ही वो चलेगा। बेटा पारदर्शी मतलब जिसके आर पार देखा जा सके। आप लोगों ने बच्चों देखा भी होगा ना यार कि यार मान लो कि प्रकाश के रास्ते में कांच रखी हो तो बच्चों क्या होगा, कांच से निकल जाएगा। पानी है, पानी से तो निकल जाएगा, लेकिन अगर वहां पर कोई अपारदर्शी वस्तु है तो क्या होगा बच्चों, वहां पर छाया का निर्माण हो जाएगा। पहला पॉइंट तो वही था ना, यानी बच्चों प्रकाश अपारदर्शी वस्तुओं को बेटा अपारदर्शी वस्तुओं से होकर नहीं जा सकता है। और बच्चों इसका एग्जाम्पल आप ऐसे सोचो, अब बच्चों पहले के ज़माने में एक सजा होती थी, काला पानी की सजा। जब बच्चों बहुत कोई इंसान बहुत संगीन जुर्म करता था तब बच्चों उसे काला पानी की सजा सुनाई जाती थी। बच्चों काला पानी मतलब क्या होता है, उसको ऐसे जो है कोठरी में बंद कर देना जहां पर बच्चों कोई भी ना हवा आ रही है, मतलब बच्चों मतलब कि जो है ना तो वहां पर जो है कोई भी सूर्य का प्रकाश आ रहा है, यानी बच्चों उसको काले अंधेरे कमरे में बंद कर देना। अब बच्चों कमरे में अंधेरा क्यों हुआ? क्योंकि बच्चों वो कमरा क्या है, चारों तरफ दीवारों से घिरा हुआ है और दीवार से होकर के प्रकाश नहीं आ सकता है, क्योंकि दीवार एक अपारदर्शी वस्तु है। तो बच्चों क्या है, प्रकाश तो अंदर नहीं आ पाएगा ना, ऑब्वियस सी बात है बच्चों। इसका मतलब क्या है, इसका बच्चों मतलब ये है कि भाई प्रकाश जो है अपारदर्शी वस्तुओं से होकर नहीं गमन कर सकता है, नहीं चल सकता है। बच्चों अगर रास्ते में, प्रकाश के रास्ते में अपारदर्शी वस्तु आ जाएगी तो उसकी छाया का निर्माण हो जाएगा। प्रकाश को चलने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं है, है ना बच्चों। प्रकाश जैसे बेटा अपना जो है निर्वात में बेटा मस्त घूमता है बच्चों, अगर प्रकाश को माध्यम अगर मिल गया तो बच्चों माध्यम में, कौन से माध्यम में के लिए वो चलेगा? केवल जल में, तेल में, पानी में, मोम में, कांच में आदि। बच्चों जो कैसे हैं, पारदर्शी माध्यम। बच्चों सबसे आखिरी पॉइंट, प्रकाश की चाल सबसे ज्यादा होती है निर्वात में। बच्चों निर्वात में सबसे तेज चल रहा होता है और ये चाल होती है 3 × 10⁸ मीटर पर सेकंड। यानी बच्चों प्रकाश इतनी चाल से, यानी बच्चों सबसे तेज चलता है अपना प्रकाश। बच्चों प्रकाश चाल सबसे तेज होती है 3 × 10⁸ मीटर पर सेकंड, यानी कि एक सेकंड में वो इतने मीटर चल लेता है, 3 × 10⁸ मीटर। मतलब सोचो एक सेकंड में ना जाने कितने किलोमीटर चल लेता है, समझ रहे हो आप। आगे बढ़ेंगे बच्चों, तो ये प्रकाश के गुण आपको ध्यान रखने हैं। अब बच्चों हम बात करते हैं प्रकाश के रास्ते के बारे में, प्रकाश का पथ यानी कि रास्ता। अब बच्चों यार देखो, सिंपल सी बात यह है भाई, सबका कोई ना कोई रास्ता होता है। अगर मान लो आपको सक्सेस तय करनी है, अगर आपको जो है सफलता की ऊंचाइयों तक पहुंचना है, तो बच्चों आपने भी कोई ना कोई रास्ता तय किया होगा। अगर आप एक सक्सेसफुल डॉक्टर बनते हैं तो बच्चों आपने पहले 9, 10 तक पढ़ा होगा, फिर 11, 12 में बायोलॉजी चूज़ करी होगी, फिर आपने नीट के लिए प्रिपरेशन करी होगी, फिर आपने जो है 4 साल मेडिकल कॉलेज में पढ़ाई करी होगी, या बच्चों जो है उसके बाद आपने और आगे पढ़ाई करी होगी, तब जाकर के आप एक सक्सेसफुल डॉक्टर बन गए। यानी आपने कुछ ना कुछ रास्ते चुने होंगे, है ना बच्चों। सेम चीज़, मान लो अगर तुम्हें नानी के घर जाना है तो बच्चों आप कोई ना कोई रास्ता चूज करोगे, है ना। चाहे तुम नानी के घर जाओ चाहे हम नानी के घर जाएं, बेटा भाई सबकी नानी के घर तक के लिए कोई ना कोई रास्ता जरूर जाता है और उस रास्ते से होकर के ही हम नानी के घर मस्त पहुंच जाते हैं। यानी बच्चों प्रकाश को भी रास्ता चाहिए, प्रकाश को भी रास्ता चाहिए, प्रकाश का भी रास्ता होता है, ठीक है। देखो बच्चों, तो प्रकाश चलता कैसे है, प्रकाश आखिरकार चलता कैसे है? लाइव एग्जाम्पल लेते हैं। आपके आसपास I hope कि कोई ना कोई रॉड लगी होगी या फिर बच्चों लाइट लगी होगी, ट्यूब लाइट लगी होगी। जरा उसको ध्यान से देखो। तो मेरे सामने ही लगी हुई लाइट मैं देख रही हूँ। बच्चों क्या हो रहा है बेटा, प्रकाश की किरणें सीधे आ रही हैं, बिल्कुल सीधे। अगर मैं हल्का सा फील कर पा रही हूँ तो प्रकाश की किरणें बिल्कुल सीधे आ रही हैं। अगर ऐसा लग रहा है बिल्कुल सीधे सीधे चली आ रही हैं, ठीक है, बिल्कुल सीधे चली आ रही हैं, है ना। तो आप कहोगे मैडम हम कैसे मान लें प्रकाश टेढ़ा मेढ़ा भी तो चल सकता है। चलो तो बच्चों हम लोग कुछ एक्सपेरिमेंट करते हैं। आपने देखो यार ये चीज़ तो देखी होगी, जरा इसको बच्चों जरा समझते हैं इस चीज़ को। देखो तो भैया बच्चों जैसे आप लोग कह रहे हो मैडम हम कैसे मान लें भाई, जरा हमको करके बताओ। तो बच्चों ऐसे ही बच्चों एक बच्चा था, उसका बेटा जो नाम था बेटा जी भाई उसका नाम था गोलू, है ना। गोलू अच्छा नहीं लग रहा है ना, पुराने जमाने का नाम रखा है, थोड़ा सा अच्छा नाम रखते हैं ना। तो बच्चों मान लो जो है उसका नाम था, क्या नाम रखे, मान लो आकाश नाम था, ठीक है। तो मान लो आकाश नाम था। तो आकाश नाम का एक लड़का था, बहुत होशियार था, तो वो ऐसे क्वेश्चंस पूछता रहता था। तो क्या हुआ कि भाई उसकी मैडम ने उसे समझाने के लिए एक पानी की नली ली। बच्चों ये क्या है, पानी की नली है, ठीक है। और यहाँ पर उन्होंने क्या किया, यहाँ पर बच्चों उन्होंने जो है एक कैंडल रख दी। कैंडल से क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है बच्चों क्या निकल रहा होगा, ऑब्वियस सी बच्चों बात है कि कैंडल से निकल रहा होगा प्रकाश, ठीक है। अब बच्चों यहाँ से जो है वो आकाश देख रहा है, ठीक है।
अब बच्चों क्या होगा, होगा बच्चों ये कि प्रकाश किरणें यहाँ से बेटा सीधे जो है इसके पास आ रही हैं। तो इसकी मैडम ने कहा आकाश तुम्हें क्या प्रकाश किरणें आती हुई दिख रही हैं? तो आकाश ने कहा हाँ मैम, मुझे जो है प्रकाश किरणें आती हुई दिख रही हैं। तो मैम ने कहा भाई देखो बेटा, जो नली थी वो बिल्कुल सीधी थी, इसलिए क्या हुआ, हम कह सकते हैं कि प्रकाश के जो प्रकाश है वो बिल्कुल सीधे रास्ते में चल रहा होता। अब आकाश कहाँ मानने वाला इतनी आसानी से। आकाश ने कहा मैडम हम नली को टेढ़ा करेंगे। तो ये आकाश ने क्या किया, नली को दिया मोड़। ये नली को उन्होंने क्या किया, मोड़ दिया। तो अब हमारी नली गई है मुड़, ठीक है। वापस से आकाश जो है अपनी अखियां बिछा करके यहाँ पर देख रहे हैं कि भैया शायद जो है प्रकाश इस बार हमारे आंखों तक आ जाए तो हम मैडम को झूठ साबित कर सकते हैं कि मैडम देखो प्रकाश, जब नली को हमने टेढ़ा कर दिया बट फिर भी जो है मस्त प्रकाश मेरी आंखों तक आ रहा है। लेकिन बच्चों हुआ ये कि आकाश को दिखाई नहीं दिया प्रकाश आता हुआ। प्रकाश ऐसा नहीं कि यहाँ से चल दो, खोखली नली है बच्चे, इसका मतलब क्या है, खोखली नली से तो प्रकाश चलेगा ही चलेगा, है ना। प्रकाश पहुंचा इसके अंदर, लेकिन जहां से ये नली मुड़ी हुई थी उसके आगे ये नहीं जा पाया। बच्चों जहां से नली मुड़ी हुई थी वहां उसके आगे ये नहीं जा पाया। बच्चों इससे जो है आकाश को ये तो पता चल गया क्या सच में प्रकाश सीधे रास्ते में गमन करता है, प्रकाश मुड़ के नहीं आ सकता। बच्चों एक छोटा सा एग्जाम्पल जो है बच्चों मैं आप लोगों को जो है बताना चाहूँगी। आप लोगों ने बेटा फील किया होगा और जनरल लाइफ में, डेली लाइफ में बच्चों लोग फील करते भी हैं। बच्चों सपोज करो कि ये कोई रास्ता है जो आगे चल के मुड़ रहा है, ये कोई रास्ता है जो आगे चल करके मुड़ रहा है, ये कोई रास्ता है जो बच्चों आगे जाते हुए मुड़ जा रहा है, मुड़ जा रहा है आगे से, ठीक है। अब बच्चों सपोज करो कि यहाँ पर बेटा जी कोई मान लो बेटा लैंप रखा हुआ है, ठीक है बेटा रखा हुआ है, यहाँ पर कोई लैंप रखा हुआ है। बच्चों लैंप से क्या होगा बेटा, प्रकाश निकल रहा होगा। अब प्रकाश किरणें बेटा कैसे चलती हैं, बिल्कुल सीधे चलती हैं, बिल्कुल सीधे चलती हैं। और बच्चों मान लो आप इस रास्ते से जा रहे थे, ठीक है, आप बेटा मान लो इस रास्ते में जा रहे थे, आप इस रास्ते में जा रहे थे, बहुत ध्यान समझिएगा बच्चों। मान लो बेटा आप जो है इस रास्ते में जा रहे थे, जा रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है, आपको डर लग ही नहीं रहा है। क्यों नहीं लग रहा है? क्योंकि रास्ते में तो उजाला है, ठीक है। लेकिन बच्चों जैसे ही आप यहाँ तक पहुंचोगे वैसे ही क्या होगा, आपको डर सताना शुरू हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर तो बिल्कुल क्या है, अंधेरा है भैया।
अंधेरा है, हमें ऐसा लग रहा है कि हमारे पीछे कोई आ रहा है, हम बार बार जो है बेटा जी पीछे मुड़ मुड़ के देखेंगे, हमें ना अजीब से डर लग रहा हो कि यार पक्का पक्का मेरे पीछे जो है कोई भूत चुड़ैल है पक्का, अरे आज तो मैं गई, है ना बच्चों। इसका मतलब क्या है, यहाँ पर हमें सबसे ज़्यादा डर लग रहा होगा क्योंकि बच्चों यहाँ पर क्या है, अंधेरा है। अब बच्चों जबकि लैंप यहाँ रखा हुआ था बट फिर भी यहाँ पर हमें अंधेरा क्यों लग रहा है, क्योंकि बच्चों इस लैंप से जो चलने वाली प्रकाश किरणें हैं वो केवल यहीं तक तो जा पाएंगी ना यार, जहां से रास्ता मुड़ गया बच्चों वहां से बेटा जी क्या होगा, बेटा जो है अपने पास तक प्रकाश नहीं पहुंच रहा होगा, अपने पास तक प्रकाश नहीं पहुंचेगा। बच्चों यहाँ पर हमें सबसे ज़्यादा डर लग रहा होगा। इससे सिद्ध होता है कि प्रकाश हमेशा सीधे रास्ते में चलता है, प्रकाश हमेशा सीधे रास्ते में गमन करता है। बच्चों आपको जो है एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट और कर लेते हैं भाई कि बच्चों मान लो ये टॉर्च रखी हुई है और बेटा जी हमने क्या रखा, बेटा मान लो बेटा हमने जो है एक सीधी रेखा में बच्चों तीन ब्लॉक रख दिए हैं और तीनों बेटा जी एक ही लाइन में होल कर दिया, यानी छेद कर दिया। अब बच्चों क्या होगा, यहाँ पर हमने टॉर्च रखी हुई है, बच्चों क्या होगा, प्रकाश किरणें यहाँ से बेटा जाएंगी और बच्चों इस बेटा बुक पर यहाँ बच्चों अपने को प्रकाश का बेटा जो है यहाँ पर प्रकाश हमें दिख रहा होगा। अब जरा तुम ये सोचो, अगर मैं किसी एक को भी नीचे खिसका दूं, अगर मैं किसी एक को भी नीचे खिसका दूं, अगर मैं किसी एक को भी नीचे खिसका दूं तो बच्चों क्या होगा, जैसे ही बच्चों मैं नीचे खिसकाऊं बेटा जी वैसे ही क्या होगा, अब बेटा यहाँ तक कोई प्रकाश नहीं पहुंच रहा होगा, क्योंकि बच्चों क्या होगा बेटा प्रकाश बच्चों बस यहीं पर बेटा जैसे बच्चों प्रवेश करेंगे बेटा वैसे ही क्या होगा, वैसे देखो बच्चों उसको कुछ दिख ही नहीं रहा है, है ना बच्चों, यहाँ पर कोई पारदर्शी माध्यम है ही नहीं, यहीं पर प्रकाश ब्लॉक हो जाएगा, रुक जाएगा और बच्चों यहाँ तक हमें कोई, यहाँ पर हमें कोई प्रकाश किरण नहीं मिल रही होगी, है ना बच्चों। इसका मतलब क्या है, प्रकाश हमेशा सीधे रास्ते में चलता है। अगर भैया प्रकाश अगर मुड़ पाता तो बच्चों शायद है कि यहाँ पहुंच गया होता, लेकिन प्रकाश ऐसे नहीं चलता है बच्चों। इसका मतलब क्या है, इसका बच्चों मतलब ये है कि भाई जो है प्रकाश हमेशा सीधे रेखा में चलता है। बच्चों आपको इसका एक और एग्जाम्पल देती हूँ, छाया। आप बच्चों ऐसे सोचो कि यार सूर्य के सामने तो देखो ना बच्चों, मान लो सूर्य है, सनलाइट है, उससे प्रकाश किरणें सीधे सीधे आ रही हैं बच्चों। देखो जैसे मान लो कि रास्ते में पेड़ हो गया, रास्ते में मान लो आप मिल गए, तो बच्चों क्या होगा, हमारी छाया का निर्माण वहीं पे हो जाएगा। इससे भी हमें समझ में आता है बच्चों कि प्रकाश जो किरणें हैं वो सीधे चलती हैं। देखो बच्चों हमने क्या किया, उसके नीचे यहाँ अपना हाथ रख दिया, लैंप के नीचे अपना हाथ रख दिया, बच्चों क्या होगा, देखो बेटा हाथ का यहाँ पे छाया का निर्माण हो रहा है, प्रकाश किरणें बिल्कुल सीधे सीधे आ रही थी, लेकिन बच्चों क्या हुआ, इन प्रकाश किरणों के रास्ते में हमने क्या कर दिया, अपने हाथ को रख दिया। अब बच्चों क्या होगा, इस हाथ का जो है प्रतिबिंब यहाँ, इस हाथ का जो छाया है वो यहाँ पर निर्माण हो जाएगा। अच्छा बच्चों आपको ना मैं छोटा सा कुछ बातें बता देती हूँ, है ना, छाया के बारे में कुछ एक जो है एक दो बातें बता देती हूँ। आपने देखा होगा बच्चों कभी कभी छाया का निर्माण छोटा होता है और कभी कभी छाया लंबी बनती है ना। तो बच्चों याद रखिएगा, लंबी छाया कब बनेगी? लंबी बेटा छाया कब बनेगी? जब प्रकाश स्रोत बहुत दूर होगा, जब प्रकाश स्रोत दूर होगा, ठीक है बच्चों। छोटी छाया कब बनेगी? छाया कब बनेगी? जब प्रकाश स्रोत पास में होगा, प्रकाश स्रोत पास में होगा, है ना। देखो बच्चों आपने देखा भी होगा ना यार, बिल्कुल हमारा हाथ उतना ही बड़ा बन रहा है जितना कि बच्चों है ना, बिल्कुल वैसे उतना ही हाथ बन रहा है। बच्चों मान लो कि लैंप बहुत दूर होता तो बच्चों हमारा हाथ बेटा मान लो हो सकता है कि इसकी छाया ऐसे से बन रही होती ना, लंबा हाथ बन रहा होता, ये तो है ना बिल्कुल डायनासोर का लग ही रहा होता कि हाथ है कि डायनासोर का पैर है, है ना। तो बच्चों बेसिकली मतलब क्या है बता दिया तुम्हें छाया के बारे में, कुछ एक दो पॉइंट एक्स्ट्रा थे बता दिए हैं। तो बच्चों बेसिकली छाया का जो निर्माण हो रहा होता है ना, उससे भी हम सीख सकते हैं कि यार कैसे जो है आखिरकार जो है प्रकाश सीधे रास्ते में चलता है। तो बच्चों हमने आज की क्लास में क्या सीखा, जल्दी से बच्चों देख लेते हैं। अच्छा यहाँ पर चीज़ें और देख लो कि यार बच्चों मान लो देखो जब सनलाइट नहीं पड़, मान लो क्लाउडी मौसम है, मान लो बच्चों जो है बादल बादल है, तो बच्चों क्या होता है तब हमारी जो छाया है वो तो बिल्कुल अजीब सी बन रही होती है ना, मतलब क्लियर इमेज नहीं बन रही होती। उसका रीज़न क्या है बच्चों? उसका रीज़न साफ साफ है कि भैया क्लाउडी अगर मौसम है तो भैया प्रकाश किरणें बहुत कम आ पा रही होंगी ना, तभी तो क्या होगा, तभी तो छाया कैसे क्लियर बन जाएगी भाई। चलो तो लेक्चर समरी जरा देख लेते हैं, फटाफट से देखेंगे एक मिनट के अंदर। प्रकाश बच्चों क्या होता है? देखो प्रकाश जिन वस्तुओं से प्राप्त होता है उन्हें कहते हैं प्रकाशीय स्रोत। प्रदीप्त वस्तुएं क्या होती हैं? जिनका स्वयं का प्रकाश होता है, और जिन वस्तुओं से प्रकाश निकल रहा होता है उन्हें कहते हैं प्रदीप्त वस्तुएं। अदीप्त वस्तुएं क्या होती हैं? वे वस्तुएं जिनसे जो है प्रकाश बाहर नहीं निकलता है बच्चों, या कह सकते हैं वे वस्तुएं जो हमें प्रकाश की उपस्थिति में दिखाई देती हैं उन्हें कहते हैं अदीप्त वस्तुएं। बच्चों फिर हमने क्या देखा था? फिर बच्चों हमने देखा भाई प्रकाश के गुणों के बारे में। तो बच्चों हमने देखा यार प्रकाश के रास्ते में अगर कोई अपारदर्शी वस्तु आ जाएगी तो जो है छाया का निर्माण हो जाएगा। प्रकाश को चलने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं है भाई, और अगर माध्यम हुआ तो कौन सा माध्यम में केवल प्रकाश चलेगा? ओनली पारदर्शी माध्यम। बच्चों इसके बाद निर्वात में प्रकाश की चाल सबसे ज्यादा होती है। बच्चों इसके बाद हमने क्या देखा? प्रकाश हमेशा सीधे रास्ते पे चलता है। अब बच्चों आपको बता देती हूँ वो बात जो आप लोग जिसके लिए थे बहुत परेशान। आप लोग कह रहे थे मैडम हमें जो है नोट्स चाहिए, नोट्स कहाँ से मिलेंगे? तो भैया आपके लिए हम लेके आए हैं खुशखबरी, आपको नोट्स भी मिलेंगे बच्चों, लेकिन हमारे टेलीग्राम चैनल पर। बच्चों टेलीग्राम पे हमारा एक चैनल है पढ़ के तो देख, आपको बच्चों लिंक जो है बेटा नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, पढ़ के तो देख बच्चों, वहाँ पर जो है पढ़ के तो देख पर बच्चों क्या होगा, आप जैसे ही इस चैनल से जुड़ोगे बेटा वैसे ही क्या होगा, आपको हर दिन वहाँ पर नोट्स मिल रहे होंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया होगा। और बच्चों कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना कि आज का लेक्चर कैसा लगा है। तो बच्चों और अगर लेक्चर बहुत अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलना। पहली बार आए हो, 10th में हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि बच्चों यहाँ से तुम्हारी 10th की कंप्लीट तैयारी होगी। तो बच्चों मिलते हैं अपनी अगली क्लास में। तो बच्चों मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखो अपना, बाय बाय।